नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि डोलोपार 650 टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है डोलोपार 650 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और डोलोपार 650 टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यहां भी डिस्कस करेंगे कि डोलोपार 650 टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किम कंडिशन्स में डोलोपार 650 टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। डोलोपार 650 एक ब्रैंड नेम है। डोलोपार 650 टैबलेट के अंदर सौल्ट कमपोजीशन पैरासितामोल होता है। दोनों पार 650 टैबलेट का उप्योग हलके दर्द और बुखार को कम करने के लिए किया जाता है। पसंद आ रहा है। तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि डोलो पार 650 टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे डोलो पार 650 टैबलेट दर्द और बुखार की एक बहुत ही सुरक्षित दवा है। और ज्यादातर व्यक्तियों में डोलो पार 650 टैबलेट की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन ज्यादा खुराक में डोलो पार 650 टैबलेट को लेने से लिवर डैमेज हो सकता है। इसलिए आपको डोलो पार 650 टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई खुराक में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि डोलोपार 650 टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। डोलोपार 650 टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। बुखार होने पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर डोलोपार 650 M.G. टैबलेट को दिन में 3 से लेकर 4 बार लेने की सलाह देते हैं. लेकिन डोलोपार 650 टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको डोलोपार 650 टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि डोलोपार 650 टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए. और किन कंडिशन्स में डोलोपार 650 टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है. अगर किसी व्यक्ति को किड्नी या लिवर की कोई बीमारी है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में दॉक्तर को बताना चाहिए. क्योंकि लिवर और किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में डोलोपार 650 टैबलेट की खुराग घटानी पड़ सकती है. लगातार दस दिन से अधिक डोलोपार 650 टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं है. इसलिए डॉक्तर की सला के बिना डोलो पार 650 टैबलेट को लगातार 10 दिन से अधिक नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को डोलो पार 650 टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रिडेंट जैसे पेरासिटामोल आदी से एलर्जी है। तो ऐसे व्यक्तियों को डोलो पार 650 टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए। 650 टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है। और अगर आपका डोलो पार 650 टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं